दोस्तों, आज बात करेंगे Imidachloprid 17.8 S.L के बारे में। ये मुख्य रूप से पांच किन किन फसलों में क्या क्या कार्य करता है इसके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, खेती संबंधी इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन के बटन को दबा दें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ये गन्ने में हमारे क्या-क्या काम करता है। हमारी जो गन्ने की फसल होती है तो सबसे पहला जो उसका कार्य है, हम इसका सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। यदि हम इससे सीड ट्रीटमेंट करते हैं तो ये मुख्य रूप से विभिन्न प्रकार के जो कीड़े हमारी गन्ने की फसल को लगते हैं, यानी कि जो हम अपने जो पक्षियाँ दबाते हैं, जो गन्ने के टुकड़े दबाते हैं, उनमें दीमक जैसे कोई कीड़े लगते हैं तो उनसे बचाव रखता है। और दोस्तों, और यदि हमारी फसल में विभिन्न प्रकार के जो उड़ने वाले कीड़े हैं या रस चूसने वाले कीड़े हैं तो हमारे गन्ने की फसल को लगते हैं, तो हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। इसके स्प्रे के लिए हम एक एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर इसका स्प्रे कर सकते हैं। यदि हम ऐसा करते हैं तो हमारे विभिन्न प्रकार के जो कीड़े होते हैं उड़ने वाले और रस चूसने वाले, इन पर कंट्रोल होता है। और दोस्तों, यदि गन्ने की फसल में दीमक लगती है तो दीमक से भी कंट्रोल हमारा ये Imidachloprid अच्छे प्रकार करता है। 250 एम एल Imidachloprid 17.8 S.L को लेकर आप इसको पानी के साथ छोड़ सकते हैं। यदि आप ऐसा करते हैं तो दीमक से छुटकारा मिल सकता है। तो दोस्तों, दूसरा जो हमारी जो फसल है वो है मिर्च। यदि हमारी मिर्च में विभिन्न प्रकार के कीड़े जैसे एफिड है, जैसिड है और रस चूसने वाली जो वाइट फ्लाई है, इस प्रकार के यदि कीड़े लगते हैं या लीफ कर्लिंग आ गई है, यदि हम इसका स्प्रे करते हैं तो इन पर कंट्रोल होता है। और दोस्तों, जैसे हमारे मिर्च में मरोड़िया रोग लगता है, जिसे लीफ कर्लिंग भी कहते हैं, यदि हम एक एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करते हैं तो इस पर कंट्रोल होता है। और दोस्तों, इसमें हम दूसरी दवाएं भी मिला सकते हैं, यानी कि हम इसमें एन पी के का भी स्प्रे मिलाकर कर सकते हैं और विभिन्न प्रकार के जो टॉनिक होते हैं उनके साथ भी इसका हम स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी तीसरी फसल है धान। तो हम शुरुआती जो बात करेंगे वो सीड ट्रीटमेंट से ही करेंगे, यानी कि बीज शोधन से ही करेंगे। बीज शोधन करते समय हम कार्बनडाजिम का हम प्रयोग करते हैं, यानी कि जो फंजीसाइड होती है, तो उसके साथ यदि Imidachloprid को हम मिला दें एक एम एल एक लीटर पानी के हिसाब से और उसमें बीज का शोधन करें तो इससे विभिन्न प्रकार के कीड़े हमारे धान की नर्सरी को नहीं लगते हैं। और दोस्तों, यदि हमारी फसल में विभिन्न प्रकार के उड़ने वाले कीड़े हैं या रस चूसने वाले बहुत से कीड़े हैं तो उनसे भी हमें इस पर कंट्रोल मिलता है। और हम एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर स्प्रे करें, इसमें कि 150 एम एल दवाई लेकर 150 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करें तो इन सभी कीड़ों पर कंट्रोल होता है। और दोस्तों, हमारी चौथी फसल है वो है गेहूं की। इसी प्रकार गेहूं की फसल में भी सीड ट्रीटमेंट के समय इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि कार्बनडाजिम के साथ हम इसका इस्तेमाल एक लीटर पानी में एक एम एल Imidachloprid 17.8 S L को लेकर हम सीड ट्रीटमेंट करते हैं तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। यानी कि फंगस के साथ साथ हमारे जो विभिन्न प्रकार के कीड़े हमारे गेहूं के बीज को नीचे ज़मीन में जाकर लगते हैं तो उस पर भी कंट्रोल होता है। और दोस्तों, जब हमारी गेहूं की फसल फूल की अवस्था में आती है उसके बाद इसमें जो माहू और चेपा और वाइट फ्लाई जैसे कीड़े लगते हैं तो उस समय भी हम यदि स्प्रे करते हैं तो इन पर कंट्रोल होता है और हमारी उपज में वृद्धि होती है। अब दोस्तों बात करते हैं पांचवी फसल की। पांचवी फसल है टमाटर। और दोस्तों इसका प्रयोग हम टमाटर में यदि करते हैं तो इसके लिए जैसे वाइट फ्लाई है, जैसिड्स है, एफिड्स है, इन प्रकार के कीड़ों और उड़ने वाले सभी कीड़ों पर इससे कंट्रोल होता है। इसमें भी हम एक एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर स्प्रे कर सकते हैं। और इस प्रकार हमारी जो मेन फसल होती है वो 150 लीटर पानी में ये इसका स्प्रे हो जाता है एक एकड़ में। इसमें हम 150 एम एल Imidachloprid 17.8 S L को यदि कर देते हैं तो इसके हमें अच्छे परिणाम मिलते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार पांच फसलों में आप उपयोग कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो हमारी विभिन्न प्रकार की और बाकी जो सब्जी की फसल हैं और दूसरी फसल हैं उसमें भी उड़ने वाले कीड़े या रस चूसने वाले कीड़े लगते हैं तो उन फसलों में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। नमस्कार।